नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हेल्दी इंडियन किचन में अगर आप चहरे की जुरियों से जाईयों से आखों के काले घेरे से और इसी के साथ इसकिन पर जले हुए जो निशान होते हैं उसकी वज़े से इसकिन में कहीं पर खुजली बहुत हो रही है तो इस वज़े से इसी के साथ मुहासों से या चेहरे पर होने वाले किसी भी तरह के दाग धबे से परिशान है। सिर्फ चेहरा ही नहीं हाथ हो पैर हो गर्दन हो अगर आपको ऐसा लगता है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा धाग धबे हैं बलैक एट्स और वाइट बहुत ज़्यादा है तो आज की रेमेडी आपके चेहरे के लिए एकदम वर्दान की तरह है अगर आप इसे यूज़ कर आप सबी जानते हैं कि आलों में भरपूर मात्रा में मेगनीशिम होता है फासपोरस होता है आरन होता है जिंक होता है इसी के साथ साथ इसमें अमीनो एसिड होता है गलुकोज होता है और ये एंटी आकसिजन से भरपूर होता है इसी के साथ सथ फ्री रेडिकल्स होता है अ से आपकी स्किन को बहुत ही घलत इफेक्ट पड़ता है उसे स्किन में बहुत ज़ादा ड्राइनस आती है रिडनस आती है लेकिन जब आप आलू से अपने चेहरे पर किसी तरह का कोई भी पैक बना कर लगाते हैं तो इससे आपको नेश्रल ग्लो मिलता है और आपकी स्किन प के बहुत ज़ादा डार्क हो गए है तो इन सभी के लिए आलू बहुत फायदे मंद है तो यहां पर सबसे पहले आपने मीडियम साइज का आलू लेना है और इसे चोटे टुकड़ों में काट लेना है यहां पर आपने वह आलू इस्तमाल करना है जो की बहुत ज़ादा जाएगा मैं भी आपको दिखाऊंगी लेकिन अगर एक हफते तक करेंगे तो आपको बहुत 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 बहुतरिन रिजल्ट मिलेंगे अगली जो चीज़ आपने इस्तमाल करनी है वहां पर आपने लेनी है आज से 10 लोंग जिनके ओपर फूल लगा हुआ हो ऐसे अगर यूज़ करेंगे तो आपको फायदा ही मिलेगा लॉंग जो है अंटी अक्सिजन से भरपूर होती है और आपके स्किन के लिए बहुत जादा अच्छी होती है स्किन में गलो लेकर के आती है अगली जो चीज़ यहां पर इस्तमाल करनी है वो है कापूर आपकी स्क स्किन को ठंडक देने का काम करता है अगर चहरे पर बहुत जादा खुझली होती है शरीर में बहुत कहीं ऐसा है कि आपको बहुत जादा खुझली महसूस हो रही है या फिर इस रेमेडी को आप दाद खाज खुझली की जगे पर भी लगा सकते हैं उसमें भी आपको काफी जादा आराम मिलेगा इसी के साथ जैसे कभी-कभी ना स्किन जल जाती है उसका निशान रह जाता है तो उसके निशान को भी हटाने के लिए बेहत फादिमंद है रेमेडी तो यहां पर मैंने कपूर को भी डाल दिया चार छोटे-छोटे से टुकुडे मैंने इसमें डाले है यहां पर अब इस्तमाल करना है अपने गुलाब जल का आप जाहें तो इसमें थोड़ा सा टमाटर भी डाल सकते हैं अगर आपकी स्किन पर बहुत जादा टैन आ गया है यानि कि धूप की बज़े से जगे जगे काले धब्बे पड़ गए हैं कहीं स्किन वाइट दिखती ह इस तरह का इवन टोन है आपको तो फिर यह आप यूज कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा टमाटर भी जरूर डालेगा आपको जादा फायदा मिलेगा तो यह देखिए मैंने इसका पेस्पना कर तयार कर लिया है अब इसे लगाने के दो तरीके हैं आप चाहें तो इसे निच जहरे पर, गर्दन पर या फिर हाथ पेर पर जहां पर भी आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा ताग धबे हैं या पर कि आपकी आछो पर अगर काले घेरे हैं तो आप आँखों के ऊपर भी श्पेस को लगा सकते हैं आछों को बंद करके आपको बहुत ठंडक मिलेगी अच्छे से मसाज करनी है बढ़िया तरीके से और लगबग 15-20 मिनिट के लिए आपने इसको छोड़ देना है इसी तरीके से उसके बाद साधे पानी से धुल दीजिए इसका जो रिजल्ट आपको मिलेगा वो इंस्टेंट मिलना शुरू हो जाएगा मैं भी आपको दिखाऊ है लेकिन अगर आपके स्किन एक्स्टर ड्राइ है तो आप इसमें थोड़ा सा ग्लिस्टरिन भी जरूर आइट कीजिएगा नहीं तो फिर आपको थोड़ी सी ना ड्राइनस जादा हो जाएगी अगर आपकी स्किन नॉर्मल है या फिर आपकी स्किन ओयली है तो आपको यह आप चाहें तो अगर किसी function में जा रहे हैं एक दिन पहले और आप bleach करना चाहरे हैं तो bleach की जगे पर इसे लगा के देखिएगा आपको बहुत ही जादा फायदा मिलेगा और तुरंत glow दिखाई देगा यह आप देख सकते हैं मैं सामने आपको दिखा रही हूँ बहुत ही और जो हानिकारक bleach है उसे करने से वो जो है बच सकें अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो please family and friends के साथ जरूर शेयर किया कीजिए और मुझे comment जरूर किया कीजिए फिर मिलेंगे किसी नई remedy के साथ तब तक अपना खयाल रखें हस्ते मुस्कुराते रहें स्टे स्टे हपी बबाइ